इंडिया में होंडा कम्पनी की कितनी और कौन-कौन सी गाड़िया हैं जो कि इस वक्त मोजूद हैं चलिए जानते हैं सभी गाड़िया टॉप लिस्ट प्रोवाइडर हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें नए नए वीडियो देखने के लिए होंड अमेज ये एक सब कॉंपक्ट सिटान गाड़ी है इसे इंडिया में लॉंच करा गया था सन 2013 में ये पहली गाड़ी थी इंडिया में होंडा की जिसमें डिजल इंजन अच्छे से फिट किया गया था अमेज में आपको 7-inch touchscreen, infotainment system with navigation, dual airbag, ABS with EBD, rear parking sensor and climate control, petrol और डिजल दोन इंजनों को option 1.2L petrol, 1.5L diesel और petrol पर mileage 18.6 kmpl का और डिजल पर 24.7 kmpl का कीमत 6,63,000 से कीमत शुरू होती है फिर होंडा जैज, जैज 5-6L हेच पेक गाड़ी ये इंडिया में, एक कार फिलाल इंडिया में 3-4-3 petrol engine के option में मिलती है automatic और manual दोनों ट्रांस्मिशन का option, 1.2L petrol, 90PS की पावर, 17 kmpl का mileage, 8,100,000 से कीमत शुरू होती है on the WRV, WRV is subcompact crossover SUV काड़ी है इंडिया में, इसको इंडिया में सबसे पहले लौंच करया गदा, सन 2017 में इस काड़ी का design काफी अला गया, rear styling, high ground clearance, all wheel drive का option भी, काड़ी में काफी जादे features भी दिये गए है infotainment system, apple carplay, android rotor, climate control, airbag, ABS with EVD cruise control, और दोने इंजनों का option diesel और petrol में 1.2 liter petrol, 1.5 liter diesel, petrol per mile 16.5 kmpl का और diesel पर 23.7 kmpl का, एक showroom की में 9,11,000 से शरू होती है नोलाग 11,000 से शरू होती है परे होंडा सेटी फोर्थ जनरेशन, इसे इंडिया में लोंच करया गया था नवंबर 2013 में petrol engine मिलता है, 7-inch touchscreen infotainment system, cruise control, air parking sensor, electronic stability control, safety features की बात करें dual air rack, ABS with EVD, ISOFIX, child seat mounts, और engine की बात करें, 1.5 liter, 17.4 kmpl का माईले, 9,11,000 रोपे से एक showroom की में शरू होती है पर होंडा सेटी, होंडा सेटी एक mid-size sedan गाड़ी है, इस कार में आपको काफी बेहतरिन और जादे features मिलते हैं ऐसे की 8-inch touchscreen infotainment system, android.ru carplay, wabbling support, इसके लाबा गाड़ी में आपको कई सारी features भी मिलते हैं गाड़ी के top variant में आपको hybrid technology मिलेगी, शरिफ top variant में ही मिलेगी petrol और diesel दोन इंजनों का option, 1.5 liter petrol, 1.5 liter diesel और mileage S का petrol पर 78.8 KPL का और diesel पर 24 KPL का, कीमत 11,57,000 ते 15,52,000 रुपे तक की एक showroom कीमत तो मैंना आपको Honda Company की सभी गाड़े बताई हैं जो कि इंडिया में मौजूद हैं 20. können की इंडिये कि अधके आपको फसे हा सी नहर बेकर कार आपको और आपकेест कुरिए का की मौजद detta, तो मौजद can कीमतrä दूझ sırस образुद कर भाड़े ऑफ़े जदेने के दो और हम दो जेगे टो कर दो किएतमा रूदाने सु आपको धिए कीमता रूदामगे पतागले य